अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और आज की अपडेट में लेकर आया हूँ यूएसए वीज़ा। तो उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि हमारी हर अपडेट आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, मैंने पहले आपको बताया हुआ था यूएसए वीज़ा अप्लाई कैसे करना है और जो उसकी B one B two category है वो अभी जनवरी में स्टार्ट हो चुकी है। तो वो जो जन बी वन बी जो कैटेगरी है वो जनवरी में स्टार्ट होगी इंडिया से। तो अब मैं बता रहा हूँ, अगर आप सऊदी, कुवैत, ओमान, दुबई से अगर आप यूएसए का वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं तो अभी वीज़ा के चांसेस हैं हंड्रेड परसेंट जो कि आपका वीज़ा अप्रूव हो जाएगा। तो सबसे पहले ये जो वीज़ा की कैटेगरी है, ये मैंने आपको बताया था कि जो ये ये बी वन बी टू है और ये ट्रांजिट सी है और transit C one D and C one D visa. तो जो बी वन है वो मैंने बताया था बिजनेस एसोसिएट और कोई भी कॉन्फ्रेंस या रियल स्टेट्स या कोई कॉन्ट्रैक्ट को नेगोशिएट करने के लिए जो अप्लाई होता है वो बी वन होता है। और बी टू वीज़ा का मतलब होता है अगर आप मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए जाते हैं, कोई भी फंक्शन के लिए जाते हैं तो उसके लिए आप बी टू अप्लाई करेंगे। और ट्रांजिट वीज़ा का आपको पता है कि आपकी जो वीज़ा है वो ट्रांजिट यानी कनेक्टेड है। तो type C one D and C one dash D visa ये आप जो work परमिट है उनके लिए होता है। तो जो वीज़ा अप्लाई करने का जो सिंपल सा तरीका है वो आपको पता है कि जो D S one sixty form है वो फिल करना पड़ता है। तो अभी कई भाइयों में ये भी क्वेश्चन होंगे कि जो वीज़ा है उसमें क्या क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट हैं और उसकी कितनी फ़ी है। तो उस तरीके से मैं आपको बताता हूँ कि इसमें जो अभी जो सऊदी, बहरीन, ओमान, दुबई इस गल्फ़ कंट्री से जो भी वीज़ा अप्लाई किए जा रहे हैं उसके लिए आपको एनओसी लेटर की ज़रूरत नहीं है और उसमें आपके पास बैंक स्टेटमेंट का होना भी ज़रूरी नहीं है। तो उस बैंक स्टेटमेंट और अगर आपके पास एनओसी लेटर नहीं तो आप वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। अभी यूएसए जो गवर्नमेंट है वो जब वीज़ा इशू कर रही है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर आपको यूएसए का वीज़ा अप्लाई करना है तो ये आप जो स्क्रीन पर देख रहे हैं ये D S one sixty form है, तो आपको यहाँ से फिल करना है apply for a nomination visa. तो आपको सिलेक्ट करना है कि किस कहाँ के लिए आप जो है वो अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद में बारकोड डालना है तो आप यहाँ से आपका अपना प्रोसेस स्टार्ट कर सकते हैं। उसके बाद में आपको जो रिक्वायरमेंट है वो फ़ोटो आपको चाहिए, आपका पासपोर्ट होना चाहिए। पासपोर्ट में कम से कम दो जो पेज हैं उसके खाली होने चाहिए ताकि उनका जो स्टिकर वीज़ा है वो स्टाम्प हो सके और जो उनकी सील है एग्जिट एंट्री की वो वहाँ आ जाए, स्पेस होना चाहिए। उसके बाद में जो वीज़ा एप्लीकेशन फ़ी है तो ये मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ से आप अगर ओपन करेंगे तो आपके पास ये आएगा free visa service, fee visa service आएगा, वीज़ा इशुएंस फ़ी। तो आप फीस वीज़ा सर्विस पे क्लिक करेंगे तो ये आपके पास आ चुका है। ये आप देख रहे हैं, ये आपको इन्होंने बताया हुआ है कि ये जो अमाउंट है ये यूएस करेंसी में है और ये 160 डॉलर लगेगा आपका फीस, ठीक है। तो इसमें आपको बताया हुआ है visitor visa, business, tourism, medical के लिए बी वीज़ा जो B one B two category है वो अप्लाई किया जाएगा। सी वन है जो ट्रांजिटिंग द यूनाइटेड स्टेट जो कनेक्टिंग फ्लाइट है उनके लिए है। डी है एयरलाइन शिप और एफ वीज़ा है वो स्टूडेंट्स और एकेडमिक के लिए जो भी वहाँ एजुकेशन के लिए जाते हैं, जो शॉर्ट कोर्स के लिए जाते हैं तो उनके लिए जो वीज़ा होता है वो एफ होता है। जो आई है मीडिया एंड जर्नलिस्ट, जो भी मीडिया और जर्नलिस्ट वहाँ जाएंगे किसी भी न्यूज़ को कवरेज करने के लिए तो वो आई होता है। जे है एक्सचेंज विजिटर्स, ये एम है स्टूडेंट्स वेकेशनल्स, तो ये वीज़ा की कैटेगरी है। तो इनके लिए तो आपको जो फ़ी है वो ये non petition based immigrants visa है, ठीक है। तो ए वन हंड्रेड सिक्सटी डॉलर है। तो उसके बाद में petition based visa categories H L O P Q, ये जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं इनके लिए एक सौ नब्बे डॉलर लगेगा आपका, ठीक है। और उसके बाद में ये आप देख सकते हैं जो वीज़ा ई है इसकी फ़ीस भी बताई है, वीज़ा के की फ़ीस भी बताई हुई है, ठीक है, ये आपको बताया हुआ है। तो दोस्तों अगर आपको इजीली वीज़ा लेना है तो आप जो भी कैटेगरी अप्लाई करेंगे तो वो आप कैटेगरी अप्लाई करेंगे बी वन बी टू, ठीक है। B one B two apply करेंगे जो कि विजिट वीज़ा के लिए होता है, इसमें आपको वीज़ा मिलेगा। और आजकल जो यूएस जो गवर्नमेंट है वो फाइव ईयर मल्टीपल वीज़ा दे रही है, पाँच साल तक के लिए आप वहाँ पर रह सकते हैं। तो अगर आपको जाना है यूएसए तो ये अभी बहुत ही अच्छा टाइम है, आप अप्लाई करें यूएसए और यूएसए का वीज़ा गल्फ़ कंट्री से अप्रूव हो रहा है, ठीक है। उसके बाद में जो भी डॉक्यूमेंट है आपके पास पासपोर्ट होना चाहिए, ठीक है। और आपको जो एनओसी लेटर की ज़रूरत नहीं है, आपको बैंक स्टेटमेंट की ज़रूरत नहीं है। और ये जो डॉक्यूमेंट है मैंने आपको बताए हैं, इस तरीके से आप D S one sixty form fill करके सबमिट करेंगे। उसके बाद में आपका जो इंटरव्यू का शेड्यूल होगा, इंटरव्यू में कुछ नहीं पूछा जाएगा, जनरल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इस तरीके से आप यूएसए का वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। वीडियो आपको अच्छी लगे तो कमेंट करके बताएं, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी हर अपडेट आपको मिलती रहे।